Hello students, hope you are well. आज भी हम बात करेंगे हमारे और एक GUESS PAPER पे। तो ये GUESS PAPER रहेगा English Language Courses पे। English Language Courses इसका भी बिल्कुल सेम पैटर्न है जैसे कल हमारे पेपर का था। इसमें भी पचहत्तर मार्क्स का है, इसमें भी थर्टी मार्क्स जो हमारे हैं पास मार्क्स हैं। या यहाँ पर भी आपको टू एंड हाफ आवर मिल सकता है या टू आवर्स मिल सकते हैं। तो क्रेडिट्स आपके तीन ही हैं यहाँ पर भी English Language Courses में। तो सेम पैटर्न है जैसे इससे पहले हमारा पेपर था, उसी तरीके से ये ये वाला पेपर भी है उसी अंदाज से जो हमने किया है। हाँ, साथ ही मुझे याद आया कि कुछ स्टूडेंट्स को कभी कभार ना हमारे यहाँ पीडीएफ वगैरह की ज़रूरत होती है, तो उनको मैंने बताया था कि आप टेलीग्राम लिंक जो है मैंने दे दी, तो ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने पिछले वाले वीडियो में दे दी है, तो इस इसके भी डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से ज्वाइन कीजिएगा ग्रुप को, वहाँ भी आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो शुरू करते हैं हमारा जो आज का पेपर है English Language Courses पे, इसी पे बात करेंगे। ये जो क्वेश्चंस हैं ये मैंने आपको कल बता दिया है क्या क्या है। तो यहाँ पर जो हमारा मेन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है short answer type question, question number one है, how does the poet come to a decision as to which road to take. कैसे जो पोइट हैं उन्होंने डिसीजन लिया कि कौन सा रोड हमने इख्तियार करना है, इट्स रोड रोड नॉट टेकन उससे लिया गया है। द मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज, दोनों मेन दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो मेरी ज़्यादा ज़्यादा प्रायोरिटी दोनों पे है, लेकिन अगर दोनों में ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखें तो ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन है तो दोनों important. What is the central idea of the poem the road not taken by Robert Frost? तो इसका सेंट्रल आइडिया क्या है इस पोएम का? Question number three, what does taking the road not taken symbolize? तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रोड नॉट टेकन बाय, इसका सिंबलाइजेस क्या है, ये क्या सिंबलाइज करता है? What does taking the road not symbolize, ये टेकिंग द रोड नॉट ये क्या सिंबलाइज करता है? Question number three is what do the peasants try to do once they come into the home. तो पीजेंट्स जो थे उन्होंने क्या कोशिश करी कि जब वो घर पहुँचे। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ जो ये क्वेश्चन है, यहाँ पर भी क्वेश्चन नंबर वन दिया है, यहाँ पर भी क्वेश्चन नंबर वन दिया है, तो ये और एक पेपर मेरा था जिसमें दोनों को मिलाकर मैंने देखा कि ये जो दोनों GUESS PAPERS पे ये कॉमन क्वेश्चंस हैं। आप ये समझे कि दो GUESS PAPERS मेरे ऑलरेडी बनाए हुए थे तो दोनों के ये कॉमन क्वेश्चंस हैं। तो कॉमन क्वेश्चन जब दोनों पे दोनों पे फोकस हो जाता है तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। उस लिहाज से मैंने इनको अलग से यहाँ से नोट डाउन किया है और अलग से थोड़ा सा हाईलाइटेड करके रखा है। There is a spirit of regret and longing in the poem, discuss. तो इसी वाली पोइम में spirit of longing and regret है तो उसको डिस्कस कीजिएगा। Question number 4, what drove the scorpion to hide under sack of rice? तो किस चीज़ ने स्कॉर्पियन को छुपे रहने के लिए किस राइस सैक ऑफ राइस के नीचे कौन सा चीज़ को खींच खींच लिया गया या किस चीज़ ने उसे खींचा कि वो छुपे रहने के लिए मजबूर हो गए, किसके under the sack of rice. Question number 5, what does the child's mother point out to distract him? What does the child's mother point out? क्या चीज़ चाइल्ड की जो बच्चे जो है बच्चा उसकी अम्मी ने क्या चीज़ पॉइंट आउट किया जिसने उसको डिस्ट्रैक्ट किया था। और एक क्वेश्चन है, what is the central idea of the story the lost child? इसका सेंट्रल आइडिया क्या है? तो यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन बना था रोड नॉट टेकन का, उसका सेंट्रल आइडिया, यहाँ पर भी जो द स्टोरी ऑफ लाइफ इसका द स्टोरी है द लॉस्ट चाइल्ड, इसका सेंट्रल आइडिया। तो सेंट्रल आइडिया यानी थीम दोनों पोएम्स का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 6, why does the child eventually stop asking for the things he desire? तो why does the child eventually stop, कैसे बच्चे ने ऐसे ही स्टॉप किया पूछना जो वो चीज़ें जो वो डिज़ायर करता था, जो जिन चीज़ों की ख्वाहिश उसको थी उसने ऐसे ही क्यों स्टॉप किया वो पूछना। Question number 7 is what was the dog's reaction to the trio running away? तो डॉग का क्या रिएक्शन रहा जब वो तीनों भाग रहे थे। What happened when Tommy went into the bar? क्या क्या हुआ जब टॉमी बार चला गया? टॉमी जब बार के अंदर चला गया तो क्या हुआ उस टाइम। और एक क्वेश्चन है, how does Lawson story go against the established norms of role ruler ideal? तो कैसे लासन स्टोरी जो है अगेंस्ट किस चीज़ की जाती है जो नॉर्म्स वहाँ पे बने हुए थे। क्वेश्चन नंबर 9, तो homonyms, homographs, homophones and common misspelled, commonly misspelled words. तो इनमें से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। होमोग्राम्स पे आपको होमो होमोनिम्स पे आपको एक दो आध वर्ड्स आ जाएंगे, होमोग्राफस पे आपको एक आध दो वर्ड्स आ जाएंगे, होमोफोन्स कुछ वर्ड्स आ जाएंगे, तो इन इनमें आपको बताना है या डिफरेंस करना है कि इनमें होमो होमोनिम्स कौन है, होमोग्राफ्स कौन है, होमोफोन्स कौन है, या कॉमनली जो मिसस्पेल्ड वर्ड हो जाते हैं वो आपको डिटेक्ट करने हैं। तो ये आपको बताना होगा, तो ये भी आपको शॉर्ट आंसर में ही आ जाएगा। उसके बाद है हमारा वेरी मीडियम शॉर्ट आंसर जो है या मीडियम टाइप क्वेश्चंस, उसका हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, What do the two roads symbolize? Based on your interpretation, why does the traveler choose the road not taken? तो आपके हिसाब से ये दो रोड्स जो हैं ये क्या सिंबलाइज करते हैं, और अपनी इंटरप्रिटेशन देकर आपने क्या समझा, किस लिहाज से, वाई डज द ट्रैवलर, क्यों उसने क्या किया, जो रोड उसने चूजा, हाँ, चूज किया, choose, traveller choose the road not taken. तो ये आपने करना है। क्वेश्चन नंबर टू इसके साथ में है, according to you what does the speaker mean by the last line of the poem. तो हमारे हिसाब से, यानी अकॉर्डिंग टू यू जो रीडर है, हमारे हिसाब से क्या मतलब बनता है स्पीकर जो क्या है कि लास्ट लाइन जो पोएम है उसका क्या मतलब बनता है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। <clears throat> Question number three, bring out the Indianness. अब सवाल यहाँ पे इंडियननेस का है, तो मैंने ये थोड़ा सा इसमें डिटेल दिया है। तो इंडियननेस हमें क्या है, इंडियननेस असल में पहले समझे हम, इंडियननेस जब हमें फीलिंग आ जाती है किसकी, अपने कंट्री की, फीलिंग ऑफ इंडियन, इंडियन किस लिहाज से हम सोशली, कल्चरली और स्पिरिचुअली हमें परसीव, परसेप्शन हो, एहसास हो अपने ये चीज़ें होने का, तो वो इंडियननेस है। यानी कि हमारे होने का इंडिया सोशली, कल्चरली, स्पिरिचुअली इसके इन चीज़ों का हमारे बड़ा एहसास है, तो वो इंडियननेस। तो अब जो आथर्स हैं उन्होंने इंडिया के बारे में रखा या आउटसाइड जो उन्होंने इंडिया के बारे, तो उनकी जो राइटिंग में इंडिया का बड़ा वो से हम कह सकते हैं कि इन उसमें ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा इंडिया का, ज़्यादा उन्होंने इंडिया के बारे में लिखा, ज़्यादा वो चीज़, तो इसीलिए उनका परसेप्शन, उनकी राइटिंग्स में ज़्यादा परसेप्शन किन चीज़ों का था, इंडिया के बारे में और इंडिया के सोशली, कल्चरली और स्पिरिचुअलिटी के बारे में। खैर ये था इंडियननेस क्या हो गया। अब है question, bring out the Indianness of the poem by referring to particular words and images used by the poet. तो आप वो चीज़ें लिख लीजिए या ब्रिंग आउट कीजिए जो पोइम में रेफ़र की गई हैं, किन जो वर्ड्स रेफ़र किए गए हैं या इमेजेस रेफ़र किए गए उनको आपने सामने ला कर देना, यानी लिखना है वो चीज़ें, वो एलिमेंट्स या लिखने हैं आपको जो पोइम में रेफ़र करते हैं इंडियननेस को, चाहे वर्ड्स हैं, इमेजरी यूज़ हुई है, तो वो चीज़ें करनी है। Question number four is How does the poet transform the ordinary event of woman being stung by a scorpion into a subject for poetry? Consider the role of the peasants in the light of this. तो कैसे क्या how does the poet transform the ordinary events of a woman, कैसे एक पोइट ट्रांसफॉर्म करता है आम सादा से इवेंट्स जो है एक वुमेन के being stung stung by a scorpion in subject for poetry. तो ये चीज़ें, ये चीज़ को कंसिडर करके आपने इसका इस, इसके यानी जिसे हम माध्यम बोलते हैं, इसके माध्यम से आपने ये वाले sentence consider this the role of the peasants, peasants का रोल कंसिडरेशन में रख कर आपने बताना है किस तरीके से वो ऑर्डिनरी इवेंट्स उन्होंने दिए हैं। ये क्वेश्चन था असल में। Question number 5, what things does the child desire in the fair. तो कौन सी चीज़ जो है जो बच्चा है वो डिज़ायर करता है उस मेले में, फेयर मेले में। Question number 6, why does the lost child lose interest in the things he wanted earlier. तो कैसे, किस तरीके से उस बच्चे ने जो उसकी इंटरेस्ट थी या डिज़ायर थी, क्यों उसमें, उसमें बाद में कम इंटरेस्ट दिखाई। लूज इंटरेस्ट यानी कि उसने इंटरेस्ट ही नहीं दिखाई वो चीज़ें जो वो चाहता था, क्या हो गया था वो आपको लिखना है। उसके बाद question number 7, describe the trio's dog. तो जो ट्रायोज का डॉग है, या आप कैरेक्टर स्केच ही बता सकते हैं उसका। तो character sketch the loaded dog जो है टेक्स्ट, उसमें कैरेक्टर स्केच आपको डॉग का देना है तो वो आ जाता है। ये दोनों क्वेश्चंस का एक ही आंसर बनता है। Question number 8, how did the bombs explosion affect the animals in the story. तो बॉम्ब एक्सप्लोजन कैसे अफेक्ट करता है एनिमल्स को स्टोरी में, वो आपको लिखना है। Question number 9 is write a paragraph of about, uh, 150 to 250 words. तो आपको एक पैराग्राफ लिखना है 100 वर्ड्स से या 200 वर्ड्स, कोई एक पैराग्राफ दिया हुआ होगा या कोई हिंट्स दिए हुए होंगे तो आपने पैराग्राफ एक लिखना है, या वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी और एक क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन करना है उन वर्ड्स का, या जो सेंटेंस दिया हुआ होगा उसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन करना है। अब है सेक्शन सी का। सेक्शन सी में आपको ये चार क्वेश्चन आ जाते हैं, तो चार में दो करने हैं। तो क्या है question number 1, how vital role does nature play in the poem. तो नेचर के बारे में पूछा जा रहा है, nature play a vital role in the poem, उसको आपने डिस्कस करना है। Does Frost use nature to add to the conflict in the traveller faces. तो क्या रॉबर्ट फ्रोस्ट ने वो ऐड किया है वो कॉन्फ्लिक्ट जो ट्रैवलर्स के फेसेस पे आ जाता है। तो असल में आपको ये पूछा जा रहा है कि nature play a vital role in the poem, discuss that thing.
Question number two. Superstition acts as the base of the experience described in The Night of the Scorpion. तो सुपरस्टिशन जादूगरी जो हो जाती है सुपरस्टिशन उसका बेस लेकर उन्होंने डिस्क्राइब किया उस एक्सपीरियंस को लेकर। तो इस नाइट ऑफ स्कॉर्पियन में उस चीज़ को एनालाइज किया गया। अब आपने क्या करना है, examine this attitude against the rationality of the father in the poem. तो यही चीज़ आपने एग्जामिन करके उस चीज़ को डिस्कस करना है, क्या हो जाता है पोएम में नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन में। ये था question, superstition acts the base of the experience described in, जो डिस्क्राइब किया गया है ये किस चीज़ पे एक्सपीरियंस पे बेस्ड होता है सुपरस्टिशन, उसी चीज़ को लेकर आपको डिस्कस करना है या बहस करना है, एनालाइस एनालिसिस देनी है अपनी। Examine this attitude against the rationality of, तो यही आपने एटीट्यूड जो है उसको देना है। Question number three, how does Mulk Raj Anand bring out the rural flavour through this story. तो किस तरीके से मुल्क राज आनंद ने रूरल यानी अर्बन एंड रूरल, रूरल जो देहाती हैं, तो उस चीज़ का जो उन्होंने वहाँ पे दिखाया मज़ा जो है या उस फ्लेवर को हाँ, इस स्टोरी के ज़रिए से उसने दिखाया। तो आपने वो चीज़ लिखना है जो वो बताना चाहता था मुल्क राज आनंद अपनी स्टोरी में। How does Mulk Raj Anand bring out the rural flavour through this story. Question number four, What kind of comedy is employed in the story? Explain your reasons for your choice. तो कौन किस तरीके से जो कॉमेडी है की गई है उसमें, यानी कि कॉमेडी जो है स्टोरी में आपने वो चीज़ें एक्सप्लेन करनी है। तो इसका आंसर आप सीधे सीधे में ऐसा कर सकते हैं कि जो इसमें कॉमेडी एपिसोड्स हो जाते हैं तो उसको समराइज़ करके आपने वो आंसर बनाना है। तो यहाँ पे और दो तीन क्वेश्चन जो है मैंने पहले ही आपको बता दिया कि ये दो कॉमन पेपर्स है और कॉमन पेपर्स में ये जो हाईलाइटेड क्वेश्चंस मैंने रखे हैं ये कॉमन थे दोनों पेपर्स में, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। फिर वो भी इंपॉर्टेंट है जो हमने डिस्कस किए हैं, लेकिन ये उनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। Discuss through the actions and the behaviour of the peasants, Ezekiel evokes a whole world of myth and philosophy. तो ये एक्शन ज़ेर नज़र लाकर, ज़ेर बहस लाकर पीजेंट्स की एक्शन जो है वो, तो नसीम इज़ाकील जो है या पोइट जो है इज़ाकील, उसने क्या किया है, evokes a whole world of myth, तो उसने मिथ एंड फिलासफी वहाँ पे उजागर की है। तो वो मिथ एंड फिलासफी आपको बताना है with the reference of this, with the reference of the behaviour of peasants. Question number two, What are the things the child sees on his way to the fair? कौन सी चीज़, कौन सी वो देखता है शय अपने रास्ते में या उस मेले में। How do his parent respond to this? तो किस तरीके उसके पेरेंट जो है वो रेस्पॉन्ड करते हैं। Question number 3, describe how the story manages to immerse the reader in the feel, child's feeling over the course of the story. तो आपने डिस्क्राइब करना है तो ये किस तरीके से स्टोरी जो है मैनेज हो जाती है चाइल्ड के जो फीलिंग्स है over the course of time, यानी कि स्टोरी में चाइल्ड के ऊपर से, यानी कि चाइल्ड पे जो चाइल्ड उसमें काम करता है, जिस चाइल्ड की बात हो जाती है उसका हर एक एनालिसिस देना है। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है हमारे पास, तो ये मैंने बता दिया। Question number 4, question number 5, that means it is one of the paper, and question 1 2 3 it is one, it these 3 questions are from another paper. That means the ये क्वेश्चन तो यहाँ पर भी बनने थे, लेकिन ये दूसरे पेपर में भी है, तो इसका मतलब ये तीनों क्वेश्चन ज़्यादा कॉमन बन जाते हैं, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पर भी पैराग्राफ और ऐसे के बारे में बात हो रही है, तो आपको पैराग्राफ और एक ऐसे लिखना पड़ेगा। तो यहीं पर शायद हमारा पेपर हो जाता है। हाँ, तो ये था हमारा पेपर जो हमने English language Courses पे लिया था। इसमें खासकर मैंने बता दिया जो ये हाईलाइटेड या बोल्ड क्वेश्चंस जो हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़, ये क्वेश्चंस भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो पेपर को मिक्स करके ये एक पेपर बना लिया, तो उस हिसाब से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। इस पे भी आप ज़ेर नज़र रखिए, इस पे भी आपको थोड़ा सा फोकस कीजिएगा। तो क्वेश्चन, उम्मीद है कि ये क्वेश्चन इंशाल्लाह आ जाएंगे आपके पेपर में। वैसे तो फिर भी निर्भर करता है कि जो मार्कर होगा या एग्जामिनर होगा वो किस तरीके के क्वेश्चन निकालेगा, तो ये चीज़ें हैं। Hope this question will benefit you. हमारा जो ये पेपर बनता है, इसके बाद मैं और एक पेपर मैं आपको दे दूंगा ए ई सी सी का GUESS PAPER, वो इंशाल्लाह कल देर तक तो आ जाएगा, यानी कि कल देर तक तो उसका भी बन जाएगा। So take care for that time, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।